हेलो हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास टेंथ के exercise 8.2 को पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसका फर्स्ट क्वेश्चन कहा गया है वैल्यूएट द फॉलोइंग. नीचे जो क्वेश्चन दिया गया है इसका इवैल्यूएशन करके हमें वैल्यू फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस चैप्टर को सॉल्व करने से पहले आपसे आग्रह करेंगे कि आप इस चैप्टर में, तो सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि इस चैप्टर को सॉल्व करने से पहले आपको इस चैप्टर में यूज होने वाली सभी ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस की वैल्यू याद करनी चाहिए, तभी आप इस चैप्टर को पढ़ें। इससे आपको सारी बातें समझ में भी आएगी और आप जब खुद से प्रैक्टिस करेंगे तो आपको सारा क्वेश्चन सॉल्व होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमें फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि साइन सिक्सटी इंटू कॉस थर्टी। तो सबसे पहले साइन सिक्सटी की जो वैल्यू होता है उसको पुट करेंगे। साइन सिक्सटी की वैल्यू होता है अंडर रूट थ्री अपॉन टू, फिर इंटू है तो यहाँ हम इंटू लगा देते हैं। फिर कॉस थर्टी की वैल्यू होता है under root three upon two, फिर यहाँ प्लस है तो यहाँ हम प्लस का साइन देंगे। फिर साइन थर्टी लिखना है, साइन थर्टी, साइन थर्टी का वैल्यू होता है वन अपॉन टू इंटू है तो यहाँ पर हम क्रॉस का चिन्ह दे देते हैं। कॉस सिक्सटी की वैल्यू होता है वन बाई टू, तो यहाँ वन बाई टू लिख देते हैं। अब जब इसको सॉल्व करेंगे root three root three cancel out हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, और टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर हो जाएगा। फिर प्लस वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन रहेगा और टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर हो जाएगा। अब जब हम फोर और फोर का एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आएगा हमारा फोर। फोर के टेबल में जब हम फोर फाइंड करेंगे तो वन बार में आता है और थ्री को वन से गुना करेंगे तो थ्री हो जाएगा, फिर प्लस है तो प्लस, फिर फोर के टेबल में फोर को डिवाइड करेंगे तो हमारा डिविजिबल कितना आएगा, वन बार में चला आएगा, और वन को जब वन से गुना करेंगे तो यहाँ वन आएगा। अब थ्री में वन ऐड कर लेंगे तो फोर हो जाएगा और नीचे में फोर है तो फोर लिखेंगे। फोर वन जा फोर, फोर वन जा फोर, यहाँ कितना वन अपॉन वन आया और जब वन में डिवाइड करेंगे वन से तो यहाँ वन आएगा। यही हमारा आंसर हो गया। अब हमारा exercise 8.2 का नेक्स्ट क्वेश्चन है two tan square forty five degree plus cos square thirty degree minus sine square sixty degree. तो इसका वैल्यू हम निकालेंगे, टू को टू ही लिख लेते हैं, टेन फोर्टी फाइव डिग्री है, टेन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू वन होता है तो वन लिख लेते हैं और इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर लिख लेते हैं, प्लस है तो यहाँ प्लस लिख लेंगे। फिर कॉस स्क्वायर थर्टी डिग्री है, कॉस थर्टी का वैल्यू होता है under root three upon two, तो अंडर रूट थ्री अपॉन टू लिख दिए। इसका स्क्वायर है तो यहाँ स्क्वायर लिखेंगे, फिर माइनस है तो माइनस लिखेंगे। फिर साइन स्क्वायर सिक्सटी डिग्री है, साइन सिक्सटी की वैल्यू होता है under root three upon two, तो यहाँ लिखेंगे under root three upon two, इसका स्क्वायर है तो हम इसको भी स्क्वायर दे देंगे। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, टू को टू ही लिखेंगे, वन के स्क्वायर करेंगे तो वन हो जाएगा, plus under root three upon two को जब स्क्वायर करेंगे तो थ्री अपॉन फोर हो जाएगा और फिर माइनस है तो minus, under root three upon two को जब स्क्वायर करेंगे यहाँ भी थ्री अपॉन फोर हो जाएगा। ये माइनस में थ्री अपॉन फोर है, यहाँ पर प्लस में थ्री अपॉन फोर है, दोनों कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा टू इंटू वन टू, यही हमारा आंसर हो गया। अब हमारे सामने exercise 8.2 का फर्स्ट का थर्ड क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पर बताया गया है कि cos 45 degree upon sec 30 degree plus cosec 30 degree. तो cos 40 cos 45 degree का वैल्यू होता है one upon under root two. यहाँ लिख दिए one upon under root two, फिर अपॉन में है sec theta plus cosec theta. Sec 30 degree की वैल्यू यहाँ हो जाएगा two upon root three plus cosec thirty degree की वैल्यू हो जाएगा टू अपॉन वन। जब इसको आगे सॉल्व करेंगे one upon under root two हो जाएगा और इधर हो जाएगा रूट थ्री और वन कैल्शियम लेंगे तो रूट थ्री आएगा और रूट थ्री के टेबल में रूट थ्री वन बार में आएगा। यहाँ टू को वन से गुना करेंगे टू हो जाएगा प्लस वन के टेबल में root three root three times आएगा, तो इसको टू को जब रूट थ्री से गुना करेंगे तो टू अंडर रूट थ्री हो जाएगा। अब इसमें हम क्या देख सकते हैं कि one upon under root two में हमें डिवाइड करना है two plus two root three से अपॉन रूट अंडर थ्री से। जब डिवाइड मल्टीप्लाई में चेंज हो जाएगा तो इसके अगले स्टेप में हम लिखेंगे one upon under root two into root three ऊपर चला जाएगा और two plus two root three नीचे आएगा। यहाँ लिखेंगे under root three upon two plus two under root three. फिर जब रूट थ्री को वन से गुना करेंगे तो रूट थ्री हो जाएगा अपॉन टू रूट टू हो जाएगा, फिर प्लस टू को वन से गुना करेंगे टू, रूट थ्री को टू से गुना करेंगे अंडर रूट सिक्स हो जाएगा। अब जब हम इसको सही से लिखेंगे तो under root three upon two root six plus two root two. अब इसी का हम हर परिमेयकरण करेंगे तो नीचे जो भी है वो ऊपर चला जाएगा टू रूट सिक्स, यहाँ पर प्लस है साइन चेंज हो जाता है माइनस में हो जाएगा two root under root two. फिर नीचे भी वही चीज़ आएगा तो two root six minus two root two. अब इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे टू हो जाएगा और रूट सिक्स को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो अंडर रूट एट्टीन हो जाएगा। फिर माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, थ्री को टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे टू हो जाएगा, अंडर रूट थ्री को अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे अंडर रूट सिक्स हो जाएगा, divided by two root six plus two root two into two root six minus two root two. यहाँ हम एक फार्मूला का यूज करेंगे, a plus b into a minus b is equal to a square minus b square. तो फार्मूला हम उधर लिख लेंगे a plus b into a minus b is equal to a square minus b square. ये हमारा फार्मूला होता है, इसी को हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। तो टू रूट सिक्स का यहाँ पर अंडर रूट सिक्स का होल स्क्वायर हो गया, फिर माइनस है तो माइनस लिखेंगे, बी के स्थान पर यहाँ पर टू रूट टू है तो टू रूट टू लिख देते हैं, इसका स्क्वायर कर दिए। इसके अगले स्टेप में क्या आएगा, टू रूट एटीन, एटीन को हम लिख सकते हैं कि एटीन को हम लिख सकते हैं कि two into two, two into three, two three जा सिक्स इंटू सिक्स थ्री जा एटीन, ऐसे लिख सकते हैं। तो इस एटीन को हम चेंज कर दिए two into three into three में, फिर माइनस टू रूट सिक्स है तो टू रूट सिक्स लिख लेते हैं अपॉन, देखिए जब इसको हम सॉल्व करेंगे टू रूट अंदर सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, टू रूट अंदर सिक्स का स्क्वायर कहने का मतलब हुआ इसको two root six into two root six लिखे होंगे। टू से टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर हो जाएगा और root under six root under six multiply होके सिक्स हो जाएगा। सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर हो गया, यहाँ हम लिखेंगे ट्वेंटी फोर, फिर माइनस टू रूट टू को मल्टीप्लाई करेंगे, इसी प्रोसेस से हम लिखेंगे फोर इंटू टू एट हो जाएगा। फिर अगला स्टेप क्या होगा, जब रूट के अंदर दो संख्या आ रहा है तो यहाँ से तीन बाहर हो जाएगा, two into three under root two बच गया, फिर minus two under root six पहले से था, नीचे में कितना हो गया ट्वेंटी फोर में एट माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन। अब हम इसके अगले स्टेप में क्या करेंगे, टू थ्री जा सिक्स हो गया, under root three under root two minus two root under six upon sixteen. अब इसके अगले स्टेप में हम क्या करेंगे, यहाँ टू टू कॉमन कर लेंगे, तो यहाँ बच जाएगा टू थ्री जा six under root two minus root under six upon sixteen. अब टू से टू से इसको हम कैंसिल आउट कर लेते हैं, एट टाइम्स यहाँ three under root two minus में under root six upon eight, ये हमारा फाइनल आंसर आ गया। अब हमारे सामने exercise 8.2 का वन नंबर का फोर्थ क्वेश्चन है। इसमें कहा गया है sine thirty degree plus tan forty five degree minus cosec sixty degree upon sec thirty degree plus cos sixty degree plus cot forty five degree. इसको सॉल्व करना है तो क्या करेंगे, सबका वैल्यू पहले पुट कर लेते हैं। साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू होता है वन अपॉन टू, तो वन अपॉन टू लिख लिए, प्लस है प्लस लिख लेते हैं। फिर cos forty degree, cos tan forty five degree value होता है वन, तो वन लिख लिए, नीचे में कुछ नहीं तो वन, फिर माइनस है तो माइनस, फिर कॉसेक सिक्सटी डिग्री वैल्यू हो जाएगा टू अपॉन रूट थ्री, फिर अपॉन सेक थर्टी डिग्री वैल्यू लिखना है तो सेक थर्टी कितना होता है two upon under root three हो जाएगा, फिर प्लस है तो प्लस लिखेंगे, कॉस सिक्सटी हो जाएगा वन अपॉन टू, फिर प्लस कॉट फोर्टी फाइव डिग्री हो जाएगा वन अपॉन वन। तो इसी को आगे सॉल्व करेंगे, टू वन और थ्री का एलसीएम लेंगे तो एलसीएम हमारा आएगा टू अंडर रूट थ्री। फिर जब टू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ बचेगा हमारा under root three, under under root three को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ आएगा अंडर रूट थ्री, फिर प्लस है तो प्लस वन से जब इसमें डिवाइड करेंगे तो यहाँ आएगा हमारा टू रूट थ्री, और टू रूट थ्री को वन से मल्टीप्लाई करने पर टू रूट थ्री ही बचेगा, फिर माइनस है तो माइनस लिखेंगे। जब रूट थ्री से टू रूट थ्री में डिवाइड करेंगे तो रूट थ्री कर, कट जाएगा, और टू से टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर आएगा। फिर नीचे आएगा थ्री टू और वन का एलसीएम लेंगे तो टू रूट थ्री आएगा, रूट थ्री से जब इसको डिवाइड करेंगे तो टू होगा और टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर हो जाएगा, फिर प्लस टू को टू रूट थ्री में डिवाइड करेंगे टू टू कट जाएगा, रूट थ्री बचेगा, और रूट थ्री का वन से गुना करेंगे अंडर रूट थ्री बचेगा, प्लस प्लस हो गया। फिर वन से डिवाइड करेंगे टू रूट थ्री हो जाएगा और टू रूट थ्री को वन से गुना करेंगे तो टू रूट थ्री बचेगा। फिर हम देख रहे हैं ये भाग और ये भाग दोनों कैंसिल हो गया। अब क्या करेंगे, यहाँ आगे में कुछ नहीं तो वन हो जाएगा, वन को थ्री टू में ऐड कर देंगे थ्री हो जाएगा। इसको लिख सकते हैं कि थ्री रूट थ्री माइनस में फोर अपॉन, फिर यहाँ क्या हो जाएगा four plus four plus two root three में वन रूट थ्री ऐड कर देंगे थ्री रूट थ्री हो जाएगा। इसको जब सही से लिखेंगे तो three root three minus four upon, इसको इधर लिख देते हैं, इसको इधर लिख देते हैं, तो three root three plus four ऐसे लिख सकते हैं। अब यहाँ हर का परिमेयकरण करेंगे, जो डिनोमिनेटर में रहता है, जो डिनोमिनेटर होता है उसी को हम ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, लेकिन सिर्फ साइन चेंज कर देते हैं। तो यहाँ क्या करेंगे, three under root three minus four, फिर three under root three minus four. अब क्या करेंगे, यहाँ थ्री अंडर रूट थ्री यहाँ भी है और यहाँ भी है, यहाँ लिख सकते हैं कि three under root three minus four का होल स्क्वायर हो जाएगा और नीचे में क्या हो जाएगा, a plus b into a minus b, इसका फॉर्मूला लगाएंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा, three under root three का होल स्क्वायर हो गया, फिर माइनस फोर का स्क्वायर कर देंगे। यहाँ लिख देंगे, चूंकि फॉर्मूला जो यूज किए हैं a plus b into a minus b, b is equal to a square minus b square, इसी फॉर्मूला को हम यहाँ अप्लाई किए हैं। अब इसको हम आगे सॉल्व करेंगे। यहाँ क्या हो जाएगा, ए माइनस बी का whole square, three root three इसका होल स्क्वायर लिख दिए, प्लस फोर के स्क्वायर कर देंगे, minus two into three root three into four upon क्या हो जाएगा, थ्री रूट थ्री का स्क्वायर है, इसको हम लिख सकते हैं three into three into three, यहाँ से डबल थ्री आएगा और रूट थ्री को स्क्वायर करेंगे थ्री हो गया, फिर माइनस इसको लिख सकते हैं सिक्सटीन, इसी को आगे सॉल्व करेंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, फिर प्लस फोर फोर ज़ा सिक्सटीन हो जाएगा, फिर माइनस थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर हो जाएगा, अंडर रूट थ्री है तो अंडर रूट थ्री लिखेंगे, अपॉन थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन माइनस सिक्सटीन है तो सिक्सटीन लिख लिए। अब यहाँ क्या करेंगे, ट्वेंटी सेवन और सिक्सटीन को ऐड कर लेंगे, ये हमारा आएगा फोर्टी थ्री, फिर minus twenty four under root three बच गया, फिर नीचे में कितना हो गया सेवन, ट्वेंटी सेवन में सिक्सटीन माइनस करेंगे तो अलेवन बचेगा, यही हमारा फाइनल आंसर है। अब हम exercise 8.2 का फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखेंगे, वन का फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखेंगे। तो चलिए इसका स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन। इसमें कहा गया है five cos square sixty degree plus four sec square thirty degree minus tan square forty five degree upon sine square thirty degree plus cos square thirty degree. यहाँ हम एक फार्मूला का यूज करेंगे, वो हम पहले लिख लेते हैं, चूंकि sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है। तो हम यहाँ क्या देख रहे हैं, यहाँ साइन स्क्वायर थीटा की जगह थर्टी डिग्री है, फिर प्लस कॉस स्क्वायर थीटा की जगह थर्टी डिग्री है, मतलब नीचे में हमारा वन हो सकता है। इसको लिखेंगे five cos square sixty degree plus four sec square thirty degree minus tan square forty five degree upon वन लिख दिए क्योंकि इस पूरे का वैल्यू वन हो गया। अब इसमें वन से डिवाइड करेंगे तो वही रह जाएगा, इसलिए हम इसको लिख सकते हैं five cos square sixty degree plus four sec square thirty degree minus tan square forty five degree. अब हम यहाँ क्या करेंगे, फाइव को फाइव ही रहने देंगे, कॉस सिक्सटी की वैल्यू यहाँ पुट कर लेते हैं। कॉस सिक्सटी जो है वो हमारा वन अपॉइंट टू होता है, यहाँ इसका स्क्वायर कर लेते हैं, फिर प्लस फोर को फोर ही रहने देते हैं, sec thirty degree, sec thirty जो है वो हमारा होता है two upon under root three, इसका हम स्क्वायर कर लिए, माइनस टेन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू होता है वन, तो यहाँ वन रख दिए, इसका स्क्वायर कर दिए। फिर फाइव को फाइव ही रहने देते हैं, यहाँ इंटू है तो यहाँ इंटू दे देते हैं, वन अपॉन टू का स्क्वायर करेंगे तो वन अपॉन फोर हो जाएगा, फिर प्लस फोर इंटू टू का स्क्वायर यहाँ फोर हो जाएगा, लेकिन अंडर रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो वो हमारा थ्री रहेगा, माइनस वन है तो वन। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ नीचे में कुछ नहीं तो वन दे देंगे और फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव अपॉन फोर हो जाएगा, फिर प्लस फोर फोर जा सिक्सटीन अपॉन थ्री हो जाएगा, minus one upon one. Four three का एलसीएम लेंगे तो यहाँ आएगा ट्वेल्व। अब जब हम इसका फोर थ्री जा ट्वेल्व हो जाएगा और फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो गया, फिर प्लस थ्री फोर जा फोर्टीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, माइनस वन से जब ट्वेल्व डिवाइड करेंगे तो ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ ट्वेल्व रहेगा। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐड कर लेते हैं, सिक्सटी फोर में फिफ्टीन ऐड कर देंगे तो ये हमारा हो जाएगा seventy nine minus twelve upon twelve. Seventy nine में से फिर ट्वेल्व माइनस करके यहाँ लिख लेंगे तो यहाँ आएगा seven six upon twelve, sixty seven upon twelve. ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। अब हमारे सामने exercise 8.2 का सेकेंड नंबर क्वेश्चन है। इसमें कहा गया है choose the correct option and justify your choice. हाँ, आप अपना सही उत्तर चुनिए और आप जो भी उत्तर चुन रहे हैं उस उत्तर को जस्टिफाई भी करना है, जस्टिफाई करके बताना है मतलब कैसे आया। तो चलिए इसका सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। यहाँ बताया गया है two tan thirty degree upon one plus tan square thirty degree. Two को टू रहने देते हैं और टेन थर्टी का वैल्यू पुट कर लेते हैं। इसका वैल्यू होता है one upon under root three upon one का वन रख देते हैं और टेन थर्टी का वैल्यू फिर से रखेंगे तो one upon under root three हो जाएगा। यहाँ स्क्वायर करना है, स्क्वायर कर लेते हैं। फिर जब टू को one upon under root three से मल्टीप्लाई करेंगे two upon under root three हो जाएगा बटा वन प्लस वन का स्क्वायर करेंगे वन, अंडर रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो थ्री हो जाएगा, नीचे में कुछ नहीं तो वन। अब यहाँ क्या हो जाएगा two upon under root three, यहाँ जब नीचे में हम इसका ऐड करें करेंगे तो थ्री हो जाएगा, यहाँ थ्री हो गया, यहाँ पर प्लस वन हो गया। अब इसको आगे सॉल्व करेंगे two upon under root three upon four upon three हो गया। जब इसको आगे हम सॉल्व करेंगे two upon under root three multiplied by three upon four, ये नीचे वाला जो नंबर है ये हमारा ऊपर चला गया और नीचे ये हमारा रह गया। फिर जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा six upon four root three. जब यहाँ से हम इसको काटेंगे टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा four, three upon two root three आया और जब इसका डिमिनोन जब इसका हम डिनोमिनेटर का जब हम हर का परिमेयकरण करेंगे तो रूट थ्री ऊपर भी जाएगा और रूट थ्री नीचे भी आएगा। यहाँ ऊपर में हो जाएगा three root three upon two three जा सिक्स हो जाएगा, सिक्स थ्री टू जा सिक्स हो गया तो under root three upon two हो गया, under root three upon two ये होता है हमारा साइन सिक्सटी। तो इसकी इसलिए हम यहाँ लिख देते हैं is equal to sine sixty है और ए नंबर ऑप्शन हमारा सही हो गया। अब हमारा क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, में क्या बताया है कि one minus tan square forty five degree बटा one plus tan square forty five degree, इसका वैल्यू हमें इसमें फाइंड करना है। तो वन को वन रहने देते हैं, minus tan square forty five degree है तो tan square forty five degree लिख देते हैं, upon one plus tan square forty five degree है तो one plus tan square forty five degree लिख लेते हैं। फिर वन को वन रहने देते हैं, माइनस टेन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू वन होता है तो यहाँ वन लिख लेते हैं, इसका स्क्वायर था तो स्क्वायर दे दिए। फिर upon one plus tan square forty five degree लिखना है तो फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू वन होता है, वन लिख दिए और इसका स्क्वायर कर दिए। तो वन माइनस वन हो गया ऊपर में और नीचे में हो जाएगा वन प्लस वन, यहाँ पर जीरो हो गया, यहाँ टू हो गया। अब टू से जब जीरो में डिवाइड करेंगे तो यहाँ हमारा आंसर आएगा जीरो और जीरो जो है यहाँ, यहाँ डी नंबर में है तो डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब हमारा exercise 8.2 का क्वेश्चन नंबर टू का थर्ड क्वेश्चन है, इसमें क्या बताया गया है sine two A is equal to sine two sine A is true when A number option में दिया है when A is equal to what, तो हमें ए नंबर ऑप्शन में दिया है कि A is equal to zero, A is equal to thirty degree, A is equal to forty five degree, A is equal to sixty degree. यहाँ हमें दिया है कि sine two A is equal to two sine A कब होगा, मतलब ए की वैल्यू क्या रखते हैं ये हमारा कंडीशन सेटिस्फाई कर जाएगा। हम L H S R H S से चेक कर लेते हैं। एल एच एस बराबर हमें दिया है कि साइन टू ए है। यदि हम पहला ऑप्शन चेक करते हैं कि एक मान अगर हम जीरो रख लें, if A is equal to zero, जब हम एक वैल्यू जीरो रखते हैं तो देखते हैं एल एच एस क्या होगा। तो एल एच एस हमारा क्या हो जाएगा, एल एच एस हो जाएगा हमारा साइन टू इंटू एक वैल्यू जीरो रख दिए। अब टू को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा आएगा साइन जीरो और साइन जीरो का वैल्यू होता है जीरो। फिर अब हम आर एच एस सॉल्व करते हैं। R H S, R H S में हमें गिवन है टू साइन ए, तो टू साइन ए लिख लेते हैं और यहाँ भी हम एक वैल्यू जीरो रखेंगे। If A is equal to zero then R H S हमारा क्या हो जाएगा, R H S is equal to two sine A की वैल्यू यहाँ हम जीरो रख देते हैं तो टू को टू लिख दिए, साइन जीरो जीरो होता है तो यहाँ जीरो रख दिए। अब टू को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा, मतलब आर एच एस में भी हमें जीरो मिल रहा है और एल एच एस में भी हमें जीरो मिल रहा है। लेकिन कब तो लिखेंगे when A is equal to zero We get sine two A is equal to two sine A, इसलिए ए नंबर ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब हमारा exercise 8.2 का सेकेंड क्वेश्चन का फोर्थ क्वेश्चन है। इसमें क्या कहा गया है, two tan thirty degree upon one minus tan square thirty degree. तो इसको हम सॉल्व करते हैं। टू को टू रहने देते हैं, टेन थर्टी को टेन थर्टी ही रहने देते हैं, upon one minus tan square thirty है तो tan square thirty degree is equal to two को टू लिख दिए, टेन थर्टी का वैल्यू होता है वन अपॉन रूट थ्री, तो यहाँ लिख देते हैं one upon under root three बटा यहाँ पर वन को वन लिख दिए माइनस टेन थर्टी का वैल्यू होता है one upon under root three, one upon under root three लिख दिए, इसका स्क्वायर कर दिए। टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे टू हो गया, अंडर रूट थ्री नीचे है तो अंडर रूट थ्री लिख दिए, अपॉन वन को वन लिख दिए minus one upon root three के स्क्वायर करेंगे थ्री हो जाएगा, नीचे में कुछ नहीं तो वन हो गया। फिर जब इसको सॉल्व करेंगे टू अपॉन रूट थ्री हो जाएगा, नीचे में क्या हो जाएगा three minus one upon three, फिर यहाँ हो जाएगा two upon under root three, हो जाएगा टू अपॉन थ्री। जब इसको हम सॉल्व करेंगे आगे तो ये हमारा आएगा two upon root three multiplied by three upon two, two two यहाँ से कैंसिल हो जाएगा तो थ्री अपॉन रूट थ्री हो गया। जब इसका परिमेयकरण करेंगे तो रूट थ्री ऊपर चला जाएगा और रूट थ्री नीचे आएगा तो three root three upon three हो गया, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया तो यहाँ आया रूट थ्री। रूट थ्री हमारा इसमें से कौन सा ऑप्शन हो सकता है, रूट थ्री हमारा टेन सिक्सटी होता है, लिख सकते हैं is equal to tan sixty, tan sixty, इसलिए सी नंबर ऑप्शन हमारा सही हो गया। अब हमारे सामने exercise 8.2 का थर्ड क्वेश्चन है। इसमें क्या कहा गया है, if tan A plus B is equal to root three and tan A minus B is equal to one upon root three, then zero degree is less than A plus B less than equal to ninety degree, A is greater than B, find A and B. यहाँ जो भी बात बताया गया है उसको सबसे पहले हम यहाँ लिख लेंगे। यहाँ कहा गया है कि टेन ए प्लस बी जो है वो रूट थ्री के बराबर है, तो हम लिख लेते हैं tan A plus B is equal to root three, इसको हम इक्वेशन वन मान लेते हैं। फिर सेकेंड में हमें दिया गया है tan A minus B is equal to one upon root three, तो यहाँ लिख लेते हैं वन अपॉन रूट थ्री, इसको इक्वेशन टू रख देते हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ इक्वेशन वन से सॉल्यूशन करेंगे। फ्रॉम क्वेश्चन वन यहाँ लिख सकते हैं इक्वेशन वन जो है हमारा tan A plus B is equal to under root three है। इसी को आगे सॉल्व करेंगे तो इसको लिख सकते हैं tan A plus B is equal to, इधर टेन है तो इधर हम चाहते हैं टेन आ जाए, तो टेन सिक्सटी का वैल्यू रूट थ्री होता है, यहाँ हम इसको चेंज करके लिख सकते हैं टेन सिक्सटी। अब इधर भी टेन है इधर भी टेन है तो टेन टेन कैंसिल आउट कैंसिल हो जाएगा और ये हमारा हो जाएगा A plus B is equal to sixty degree. इसको हम इक्वेशन थ्री मान लेते हैं। अब हम इक्वेशन टू से चलेंगे। जब सेकेंड इक्वेशन से चलते हैं तो क्या आता है, tan A minus B is equal to one upon root three. इसी को आगे सॉल्व करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा tan A minus B is equal to ये हमारा वन अपॉन रूट थ्री है, इसको हम जब आगे सॉल्व करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा टेन थर्टी का वैल्यू। यहाँ लिख लेते हैं टेन थर्टी। अब टेन से टेन कैंसिल आउट हो जाएगा और a minus b is equal to thirty degree होगा। तो हम यहाँ लिखते हैं a minus b is equal to thirty degree. ये हमारा फोर्थ इक्वेशन बन गया। अब हम क्या करेंगे, इक्वेशन थर्ड और इक्वेशन फोर्थ दोनों को ऐड कर लेंगे। Adding equation third and fourth. जब a plus b is equal to sixty degree था और a minus b is equal to thirty degree है, दोनों को ऐड कर रहे हैं तो ये हमारा प्लस में b और ये हमारा माइनस में भी कैंसिल हो गया, ये हमारा आ गया टू ए। और जब सिक्सटी में थर्टी को ऐड करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा नाइन्टी। अब टू इधर मल्टीप्लाई में है, उधर जाके डिवाइड हो जाएगा, तो a is equal to nineteen upon ninety upon two हो गया और टू से इसको कैंसिल आउट करेंगे तो फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव टाइम्स में ये कट जाएगा। तो ए बा ए बराबर लिख सकते हैं पैंतालीस डिग्री। अब यही ए हम किसी भी समीकरण, चाहे तो तीन या चाहे तो चार, दोनों में से किसी एक में रख के हम b का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो हम a में समीकरण तीन का मान, सब a का मान पैंतालीस डिग्री है, इसको हम समीकरण तीन में रख के b का मान फाइंड करेंगे। Putting the value of a in equation three, third equation में हम एक वैल्यू रखेंगे क्योंकि हमें थर्ड इक्वेशन दिया हुआ है a plus b is equal to sixty degree, तो एक वैल्यू यहाँ पैंतालीस डिग्री है, यहाँ रख देते हैं पैंतालीस डिग्री प्लस बी बराबर में सिक्सटी हो गया। अब बी की वैल्यू निकालना है तो बी को इधर ही रख लेते हैं और 45 डिग्री को उधर भेज देते हैं। तो यहाँ लिखेंगे b is equal to sixty degree minus में 45 डिग्री, तो इसलिए हमारा b की वैल्यू निकल के आया 15 डिग्री। ये हमारा आंसर हो गया। अब हमारे सामने exercise 8.2 का फोर्थ क्वेश्चन है। इसमें कहा गया है state whether the following are true और फॉल्स। बताइए कि नीचे जो कथन दिया गया है वो ट्रू है या फॉल्स है। जस्टिफाई योर आंसर, और आप अपनी उत्तर को जस्टिफाई भी करिए। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है इसमें बताया गया है sine A plus B is equal to sine A plus B. देखिए अगर हम आपको साइन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू निकालना का निकालने के लिए बोलते हैं तो क्या आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, sine thirty degree plus thirty degree sixty को ऐसे लिख सकते हैं। तो क्या हम इसको जब आगे सॉल्व करेंगे तो इसको ऐसे लिख सकेंगे sine thirty degree plus sine thirty degree. जब अगर हम ऐसे लिख पाते हैं तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा वन अपॉन टू, और इसका भी हो जाएगा वन अपॉन टू। जब इसको आगे सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आएगा टू अपॉन टू और कट का आएगा वन। लेकिन साइन सिक्सटी का वैल्यू जो है हमें पता है under root three upon two होता है। क्या हम कह सकते हैं इधर जो वैल्यू आया है वही चीज़ इधर है? नहीं कह सकते। Under root three upon two ये कभी भी एक के बराबर नहीं होता है, इसलिए जो ये हमारा पहला कथन है, पहला जो स्टेटमेंट है, ये बिल्कुल फॉल्स है, इसलिए हम यहाँ लिखेंगे फॉल्स। अब हम नेक्स्ट स्टेटमेंट चेक करेंगे। इसमें कहा गया है the value of sine theta increases as theta increases. यहाँ पर कहा गया है साइन थीटा के वैल्यू में जैसे इंक्रीजमेंट आता है वैसे ही इसके मान में भी इंक्रीजमेंट आता है। देख लेते हैं साइन जीरो होता है जीरो, और साइन थर्टी होता है one upon two, sine forty five degree होता है one upon under root two, sine sixty degree होता है root three upon two, sine ninety degree होता है वन। हम क्या देखें, थीटा जो था हमारा, थीटा जो था वो जीरो डिग्री लिए थे। जब थीटा जीरो डिग्री लिए तो हमारा वैल्यू आया जीरो। जब थीटा हम तीस डिग्री लिए तो हमारा वैल्यू आया वन अपॉन टू। मतलब क्या देख रहे हैं, थीटा के मान में जैसे ही हम थीटा के मान में इंक्रीजमेंट लाए हैं, थीटा के मान को बढ़ाए हैं, तो हमारा वैल्यू भी बढ़ रहा है। तो ये जो हमारा बोला है value of sine theta increases as theta increases, ये हमारा ट्रू हो गया। फिर थर्ड स्टेटमेंट चेक करते हैं, इसमें कहा गया है the value of cos theta increases as decrease as theta increases. जब कॉस थीटा की वैल्यू बढ़ेगा जब हम थीटा को बढ़ाएंगे, ऐसा होता है तो चेक कर लेते हैं। देखिए कॉस जीरो जो है वो हमारा होता है वन और कॉस थर्टी जो है वो हमारा होता है root three upon two, cos forty जो है कॉस फोर्टी फाइव डिग्री जो है वो हमारा होता है one upon under root two और कॉस सिक्सटी डिग्री जो है वो हमारा होता है root three upon two, cos ninety जो है वो हमारा हो जाता है जीरो। यहाँ क्या देखें, थीटा की वैल्यू जैसे जैसे बढ़ाए हैं वैसे वैसे इसके मानों में कमी आ गई है, इसकी वैल्यू कमते गई। तो यहाँ जो बोला है वो बिल्कुल गलत बोल रहा है, क्योंकि थीटा के मान में जब हम इंक्रीज करते हैं, जब थीटा को इंक्रीज करते हैं तो कॉस थीटा की वैल्यू डिक्रीज हो जाती है, लेकिन यहाँ पर बोल रहा है इंक्रीज होती है, इसलिए हम इसको लिखेंगे फॉल्स। फिर अगला फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, इसमें कहा कि sine theta is equal to cos theta for all values of theta. बोला है कि साइन थीटा बराबर होगा कॉस थीटा के, और जहाँ थीटा जो है थर्टी डिग्री फोर्टी फाइव डिग्री किसी भी थीटा पर बराबर होगा, ऐसा बोला है। देख लेते हैं, साइन जब थर्टी डिग्री लिखते हैं, थीटा जब हम थर्टी डिग्री लेंगे तो ये हमारा आएगा वन अपॉन टू, लेकिन जब कॉस थर्टी डिग्री लेंगे तो ये हमारा आएगा under root three upon two. तो क्या वन अपॉन टू और root under three by two ये कभी भी बराबर हो सकता है? नहीं हो सकता है, इसलिए ये भी स्टेटमेंट हमारा फॉल्स हो गया। फिर लास्ट क्वेश्चन है इसमें, cot A is not defined for A is equal to zero degree. मतलब बताया है कि कॉट ए बराबर डिफाइन नहीं है, मतलब कॉट ए का वैल्यू अभी तक डिफाइन नहीं किया गया है, इनफाइनाइट है कॉट ए की वैल्यू। अगर हम ए की वैल्यू हम जीरो डिग्री ले, कॉट जीरो डिग्री हम ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, इन्फिनिटिव हो जाएगा। तो ये हमारा ट्रू स्टेटमेंट हो सकता है।